नमस्कार वेलकम टू गूगोल साला मैं पूनम यादव आज की क्लास में हम प्रीवेस एर के एक वेशन करेंगे जो की खनी संसादन और उर्जा संसादन से सम्बंदित रहेंगे बार-बार एक्जामस में आते हैं इन क्वेशन को आज हम कवर करते हैं तो सबसे पहले देखते हैं क्वेशन नमबर वन भारत में निमिल लिकित में से किस भाग में खनी संसादनों का सबसे बड़ा भंडार पाया जाता है इन विच ओफ फोलोविंग पार्ट ओव इंडिया आर दा लार्जेस्ट रिजर्व्स ओफ मिनरल्स रिसोर्स फार्म्ड भारत का ऐसा कौंसा शेत्र है जहां पर खनीजों की प्राति सबसे अधिक होती है तो ऑप्शन ए साउथ एस्ट ऑप्शन बी नौर्थ ऑप्शन सी स जाउथ या ओप्शन डी विस्ट ऑप्शन ए आंसर रहेगा भारत का दक्षणी और पूर्वी शेत्र जोकी पठारी शेत्र है और पूर्वी शेत्र जोकी नौर्थ इस्ट वाला एरिया है वहां पर खनीज सरवादिक पाए जाते हैं नेक्स्ट है क्वेशन टू खनीजों की सरवादिक स्मृदी किस राचे में है ता मैक्सिमम प्रोस्पेरिटी ओफ मिनरल्स इस इन निमन में से कौन से ऐसा एक ऐसा राजे है जिसमें इन तीनों या चारों में से सबसे अधिक खनीजों की प्राफ्थी होती है तो ऑप्शन ए तामिल नाडू ओप्शन बी महारास्ट्रा ओप्शन सी केरला ओप्शन डी करनाटका अंसर है करनाटका करनाटक में एक प्रशिति खान है जिसका नाम है कुद्री मुख लोहो आयसक पाया जाता है यहाँ पर प्वेशन थर्ड भारत की सबसे अधिक खनीज यूप्ट चट्टान बढ़नाली है तो ऐसी कौन सा चट्टानों के बनने का करम है या आप कह सकते हैं कि किस प्रकार की चट्टाने सबसे अधिक खनीजों को रखती है ओप्शन A बिंद्यान सिस्टम, ओप्शन B गोंडवाना सिस्टम, ओप्शन C धारवार सिस्टम, ओप्शन D पुडपपा सिस्टम यह चार प्रणालिया ऐसी हैं जिसमें खनीजों का या चट्टानों का निर्मान हुआ अब हमें इसमें यह बताना है कि सबसे अधिक खनीज कौन से क्रम की चट्टानों में पाये जाते हैं तो आंसर इसका रहेगा धारवार्ड प्रणाली वाली चट्टानों में सबसे अधिक खनीज पाये जाते हैं नेक्स्ट क्वेशन 4 विंद्यन चट्टानों में भारी मात्रा में किसके सोर्स पाये जाते हैं तो विंडियन करम की चट्टाने हैं, उनमें सबसे अधिक कौन से खनीच पाये जाते हैं? ओप्शन A, आईरन या लोहो आयास्क, ओप्शन B, लिगनाइट, ओप्शन C, बेसाल्ट, ओप्शन D, चूना पथर या लाइमस्टोन तो विंडियन करम की चटाने हैं उनमें लाइम स्टोन सबसे अधिक पाया जाता है इसलिए इसका अंसर ओप्षण D होगा भारत में खनीजों में सबसे सम्रद राज्य है तो इन सबी राज्यों में से सबसे अधिक खनीज से सम्रद राज्ये कौन सा है ओप्षण D अंसर है राज्यस्थान परशन 6 निमलिकित में से कौन लहा आयस्क छेत्र है ओप्षण A सिंग भूम, ओप्षण B कुद्रे मुख, ओप्षण C ज़रिया, ओप्षण D सिवान तो लहा आयस्क छेत्र कुद्रे मुख है जो की करना टक भी ठीक है सिंग भूम छेत्र है वो कोईले के लिए प्रशिद है Q7 निमलिकित में से भारत में लोहा आयस्क किस चटान परणाली में पाया जाता है तो कौन से रोक सिस्टम में पाया जाता है लोहा आयस्क ओप्षण A, गौंडवाना, ओप्षण B, धारवार्ड, ओप्षण C, उडप्पा या ओप्षण D, विंद्यन करम की चटानों में तो धारवार्ड करम की चटाने जिनमें सरवादिक खनीच पाया जाते है उसी में लोहा आयस्क की प्राप्ती होती है गौंडवाना करम की चटानों में कोईला अधिक पाया जाता है नेक्स्ट है क्वेशन A, निमलिकित में से किस भूव विज्यानिक चटान परणाली में भारत में किस लोहा आयस्क का स्मृद भंडार मोजूद है ओप्शन A, धारवार्ड प्राणाली, ओप्शन B, गौंडवाना प्राणाली, ओप्शन C, कडपपा प्राणाली और ओप्शन D, विंद्यन प्राणाली तो आयरेन और किस में पाये जाते हैं? धारवार्ड करम की चटानों में पाये जाते हैं Q9 ने मिले कि तुमेंसे किस भारतिय राजे में लोहो ऐस्क उपलब्द नहीं है Option A पंजाब, Option B उडिसा, Option C मद्या प्रदेश, Option D बिहाद तो लोहो ऐस्क कहां नहीं पाया जाएगा जहां पर पठारी रीजन नहीं होगा यानि मैदानी छेतर में इस्थित पंजाब में लोहो ऐस्क नहीं पाया जाता है तो इसका अंसर आएगा Option A Next है Question 10 राजस्थान के नाथरा की पाल में कौन सा खनीज पाया जाता है Option A मैगनी Option B जिंक वे सीसा जोकी चुड़वा खनीज के नाम से भी जाने जाते है इट में जहां सीसा मिलता है वहाँ पर जस्ता भी पाया जाता है Option C कोपर Option D आइरन ओर तो आइरन ओर के लिए राजस्थान में नाथरा की पाल प्रशिद्ध छेतर है राजस्थान में कोपर भी उत्पाडित किया जाता है जो प्रशिद्ध खान खेटडी जुन जुनू राजस्थान में छेतर है नेक्स्ट गोईशन 11 बेला डीला की खाने किसे खनी से संबंदित है तो बेला डीला की खान काफी फेमस है अब आप ये बताएंगे कि बेला डीला की खान किस से संबंदित है आप्शन A माइका, आप्शन B मैगनीच, आप्शन C कोईल या आप्शन D आईरन और तो आईरन और या लोह एस्क के लिए प्रशिद्ध बिला डीला खान जो की 36 गड़ में है तंते वाड़ा स्थान के करीब है नेक्स रेक क्वेशन 12 निमिलिकट में से कौन सी भारत की सबसे बड़ी यंत्री करत ख़दान है तो आप्शन A बेला डीला, आप्शन B सुन्दरगट, आप्शन C जैपूर और आप्शन D रतनागिरी आप्शन A बेला डीला खान लार्जेस्ट मशिरलाइस्ड माइन है रतनागिरी महारास्ट्र में ख़दान है क्वेशन 13 बेला डीला में निमले कित में से किस लोहा आयसक का खनम किया जाता है आप्शन A मैगनीज, आप्शन B, लिमोनाइट, आप्शन C, साइडराइट और आप्शन D, हेमेटाइट तो लोहा आयसक क्या होता है, या आईरन और क्या होता है क्योंकि प्रकरती में हमें लोहा शुद रुप में प्राप्त नहीं होता है किसी अन्य मेटीरियल के साथ में प्राप्त होता है तो उसे लोहा आयसक कहा जाता है, आईरन और कहा जाता है और लोह आयसक के चार प्रकार पाए जाते हैं मेगनेटाइट हेमेटाइट लिनोनाइट और सीडेराइट सबसे टॉप क्वालिटी का लोह आयसक होता है जिसमें सरवादिक लोहों की प्राप्ति होती है मेगनेटाइट किसम का लोह आयसक होता है जो भारत में सिर्फ जम्मू और कस्मीर में पाया जाता है इसके अलावा संफूर्ण भारत में जहां पर भी लोह आयस्क पाया जाता है तो वो द्युत्य करम का या फिर हेमे टाइट किस्म का लोहा पाया जाता है नेक्स्ट क्वेशन 14 राजस्तान का किस खनीज में लगबग एक अधिकार है यानि ऐसा खनीज जो लगबग केवल राजस्तान में ही पाया जाता है तो जिंक एक मात्र ऐसा खनीज है जो केवल राजस्तान में पाया जाता है नेक्स्ट क्वेशन 15 एशिया का सबसे अच्छा जस्ता और सीसा भंडार कहां उखलब्द है तो जस्ता कहां मिलता है एक मात्र राजस्तान में और सीसा इसके साथ जुड़वा खनीज है तो जहां जस्ता पाया जाता है वहाँ पर सीसा भी पाया जाता है तो एसिया का बेस्ट ऐसा च्छित्र जहां पर सीसा और जस्ता पाया जाता है ऑप्शन A जामर कोटड़ा उदेपूर डिस्टिक में है या फिर ऑप्शन B रामपूर भीलवड़ा डिस्टिक में है या option C देलवाडा उदेपूर डिस्टिक में है या option D राजपूर ओफूर राजस्मद डिस्टिक में है तो option B इसका अंसर रहेगा रामपूर ओफ भीलवाडा में सीसा और जस्ते का बंडारण है question 16 भारत में निमलकित में से किस राजय में चांदी नहीं पाई जाती है option A जारखंड option B गुजरात option C आंद्रप्रदेश और option D उडिशा तो कुजरात एक ऐसा छेत्र है जहां पर सिल्वर नहीं पाया जाता है next question 17 खेतड़ी किसके लिए प्रशिद है तो खेतड़ी राजस्थान के जुनजनू छेत्र में स्थित एक खदान है जो कि किसके लिए प्रशिद है option A बॉक्साइड, option B मेगनीच, option C कोपर और option D आईरन ओर तो कोपर के लिए यानि तामबा के लिए प्रशिद रिखदान है question 18 तामबा उद्योग ने मिलेकित में से किस स्थान पर स्थित है option A खेतड़ी, option B राची, option C तीतागर्ड, option D तारापुर option A खेतड़ी, राजस्थान में तामबा उद्योग तीत है, next question 19 तामबा निम्निमे से कहां पाया जाता है option A मलाल गंज, बालागाट, option B बेलाडीला, बस्तर, option C दिल्ली, राजहरा, option D केसली, मडला तो मलाल गंज में भी तामबे का उद्पादन किया जाता है, बेलाडीला में लोहे का उद्पादन किया जाता है next question 20 निम्निकित में से किस राजह में तामबे का सबसे बड़ा बंडार है option A, राजहसान, option B, करनाटका, option C, जारखन, और option D, बिहार तो राजहसान में तामबे का बड़ा बंडारन पाया जाता है next question 21, बॉक्साइड एक आयस्क है, तो बॉक्साइड किसका आयस्क है, option A, कॉपर का, option B, जिंक का, option C, अलुमिनियम का, या फिर option D, लेड का तो बॉक्साइड एलुमिनियम का आयस्क, next question 22, भार्क में बॉक्साइड के दो प्रमुक उत्पादक छेत्र है option A, उडिसा और जार्खंड, option B, उडिसा और महारास्ट, option C, उडिसा और गुजरात, और option D, जार्खंड और गुजरात तो उडिसा और गुजरात ऐसे छेत्र हैं, जहां पर बॉक्साइड का उत्पादन सरवादिक किया जाता है next question 23, भारत में तीन के प्रमुक उत्पादक है top production of teen in India is option A, उडिसा, option B, जार्खंड, option C, 36 गर्ड, option D, आंद्रप्रदेश option C, 36 गर्ड इसका आंसर रहेगा, तीन के प्रमुक उत्पादक राज्यों में, 36 गर्ड सबसे सीर सिस्थान पर है next question 24, निमले कित में से किस राज्य में तीन आयस्क का विशाल भंडार है option A, वेस्ट बिंगोल, option B, 36 गर्ड, option C, जन्मु एंड कस्मीर, option D, आसंद तो तीन आयस्क का विशाल भंडार पाए जाते हैं option B, 36 गर्ड, उत्पादन में भी और भंडारन में भी 36 गर्ड, प्रमुख है next question 25, भारत में तीन संसादनों वाला एक मात्र राज्य है option A, उडिजा, option B, मद्या प्रदेश, option C, जार्खन, option D, 36 गर्ड answer option D, next question 26, निवलिकत में से कौनसा राज्य है, अब्रक या माइका के उत्पादन में अपना योगदान नहीं देता है अर्था अब्रक का उत्पादन नहीं करता है बाकी तीन राज्य उत्पादन करते हैं इन में से ऐसा कौनसा राज्य है जो अब्रक का उत्पादन नहीं करता है option A, अंद्रप्रदेश, option B, राजस्थान, option C, मद्या प्रदेश, option D, जार्खन तो मद्या प्रदेश एक ऐसा सान है या ऐसा राजे है जो अब्रक का उत्पादन नहीं करता है आंसर ओप्शन C नेक्स्ट है भारत में निमिलिकित में से किस जिले में सबसे बड़ी अब्रक बैल्ट पाई जाती है ओप्शन A शेलम और धरंपुरी ओप्शन B हजीराबाद गया और मुंगेर ओप्शन C उदेपुर अजमेर अलवर ओप्शन T ओप्शन D बाला घाट और चिंदवाड़ा ओप्शन B हजीराबाद गया और मंगेर ऐसे छेतर हैं जहां पर अब्रक बैल्ट पाई जाती है निमिलिकित में से कौन सा भारतिय राज्य अब्रक का सबसे बड़ा उत्पादक है ओप्शन A राजस्तान ओप्शन B जारखन ओप्शन C बिहार और ओप्शन D आंदरप्रदेश को ओप्शन D आंदरप्रदेश अब्रक उत्पादन में सीर सस्थान रखता है अंचर ओप्शन D नेक्स्ट है क्वेशन 29 निमिलिकत में से किस राज्य में अब्रक के सबसे बड़े संसादन है विच्व फॉलविंग स्टेट हैस दा लार्जेस्ट माइका रिसोर्सिस ओप्शन ए हरियाना ओप्शन बी उत्राखंड ओप्शन C उत्तरप्रदेश ओप्शन D आंदरप्रदेश तो ये तीनों तो ऐसे छेतर हैं जो अब्रक बेल्ट के अंतरगत आते ही नहीं है तो ओप्शन D आंसर रहेगा आंदरप्रदेश भारत विश्व में किसका अगरणी उत्पादक है ओप्शन A टंगस्टन ओप्शन B माइका ओप्शन C आईरन और ओप्शन D डायमंड तो अब्रक उत्पादन में भारत का व 31 संग्मर्मर क्या है तो संग्मर्मर एक खनेज है या चटान है और चटान का भी रूपांतरित रूप है यानि मेटामॉर्फिक रॉप्श है जिसको मार्बल कहा जाता है ओप्शन A आगनी चटान है ओप्शन B रूपांतरी चटान है ओप्शन C फेल साइट रॉप है या ओप्शन D तल छटी चटान है तो संग्मर्मर क्या है संग्मर्मर मार्बल को कहते हैं और ये एक मेटामॉर्फिक रॉप्श है पत्थर से रूपांत्रित हुई है अर्था चूना पत्थर से संग्मर्मर बनता है नेक्स्ट क्वेशन 32 सबसे अच्छी गुणवत्ता का संग्मर्मर कहां पाया जाता है मकराना चेत्र टॉप क्वालेटी का संग्मर्मर रखता है नेक्स्ट क्वेशन 33 संग्मर्मर है संग्मर्मर क्या है एक मैटामॉर्फिक रॉक्स है ठीक है रुपांत्रित शेल है चूना पत्थर से निर्मित होती है इन में से कुछ विसेस्ता है है हम देख लेते हैं option a कार्वणिक पतार्थों के अकार्वणिक पतार्थों में परिवरतन से निर्मित है option c option b बलवा पत्थर है या option c एक आगनी चट्टान है या option D, पुना क्रस्टली करत चूना पत्थर है, तो पुना क्रस्टली करत चूना पत्थर है, अब हम कोईला और पेट्रोलियम से related question को देख लेते हैं, तो question number first है, निमिल लिखित में से कौन सा कम प्रदूशन कारी इंदन है, which one of the following is less, polluting fuel, option A, natural gas, option B, coil gas, option C, kerosene, option D, petrol, इन में से ऐसा कौन सा इंदन है, जो कम pollution फैलाता है, option A, natural gas, कोईला, kerosene और पेट्रोल, सबी समाप्य संसाधन है, जिनका एक बार यूज करने के बाद वो समाप्त हो जाएंगे तता इनके निर्मान के प्रक्रिया में बहुत अधिक समय लगने वाला है जिवासमे इंदन में संग्रहित उर्जा है जिवासमे इंदन में कौन सी उर्जा होती है Option B Chemical Energy या Rasyonic Urja Question 3 निमिल कित में से किसका उपयोग Steel के निर्माण में किया जाता है Which among the following is used in manufacture of steel Steel को बनाने के लिए हम किस किसका उपयोग करते हैं Option A Coil Option B Coil Option C Coil Option D Coil Gas Option B Coil को उपयोग को उपयोग करते हैं Steel के निर्माण में Steel को आप लोगो इस बात भी कह सकते हैं यह एक ऐसी धातू है जिस पर जंग नहीं लगता है Next Question 4 निमिलकित में से कौन सी चटान प्रणाली भारत को 90% से भी अधिक कोईला प्रदान करती हैं विच ओफ दा पॉलविंग रॉप सिस्टम प्रवाइड ओवर 90% ओफ कोईल अप इंडिया Option C धारवाड, Option D बिंद्यन करम की चटानों में तो गोंडवाना करम की चटानों में कोईले का सबसे अधिक भंडारन पाया जाता है क्योंकि ये चटाने सबसे प्राचीन चटाने है Next Question 5 संसादन की वर्तमान स्थीती में भारत अगले तीन दसकों तक किसमें आत्म निर्भर हो जाएगा At the present state of our resources position, India will remain self-sufficient for the next three decades in Option A, Petroleum में, Option B, Copper में, Option C, Cooking Coil में या फिर Option D, Teen में किसमें आत्म निर्भर हो जाएगा तो Cooking Coil में आत्म निर्भर रहेगा अगले तीन दसकों तक Question 6, Gondwana चटानों को भारत की चटान प्रणाली में सबसे महतोपूर मानने का उप्युक्त कारण ने में लेकित में से कौन साथ तो Gondwana क्रम की जो चटाने है भारत की चटान प्रणाली में सबसे महतोपूर माना जाता है क्या कारण है option a भारत के 90 प्रतिशत से अधिक चूना पत्थर के भंडार इसमें पाया जाते हैं या option b 90% से अधिक उपजाओ काली कपास मेती इनी पर फ्याली होई है या फिर भारत का 90% से अधिक कोईला भंडार इनमें पाया जाता है इसलिए या option d उपर दिये गए कारणों में से कोई भी इस संदर्व में उचित नहीं है तो question number 6 का answer रहेगा option number d यानि भारत का 90% से अधिक कोईला गोंडवाना करम की चत्तानों में पाया जाता है next question 7 भारत में निमिलिकित में से कौन सी चत्तान परनाली कोईला बंडार का प्रमुख स्त्रोथ है which one of following rock system in India is the main source of coil deposit option A विंदन system option B पुड़का या option D धरवाड answer रहेगा option C गोंडवाना करम की चत्तानों में सबस्यादी कोईला पाया जाता है next question 8 कोईला उतबादन में राज्ये का अब वही करम पताईए तो descending order of the state in coil protection is option A बिहार वेस्ट बिंगोल मद्या प्रदेश option B वेस्ट बिंगोल मद्या प्रदेश बिहार option C मद्या प्रदेश वेस्ट बिंगोल बिहार या option D चत्तिसकर जारखन और उडिसा ठीके तो answer इसका option number D रहेगा next question 9 भारत में कोईले का सबसे बड़ा उत्पादक राजे कौन सा है which state is the largest producer of coil in India option A मद्या प्रदेश option B आंद्र प्रदेश option C 36 गड़ option D वेस्ट बिंगोल option C 36 गड़ में सबसे अधिक उत्पादन किया जाता है next question 10 कोईले के भंडार के द्रिस्टी से भारत के राजों का घटते करम में निमलेकित में से कौन सा सही करम है option A मद्या प्रदेश चत्तिसगड जारकंड और उडिसा option B जारकंड उडिसा चत्तिसगड वेस्ट बिंगोल option C 36 गड़ उडिसा मद्या प्रदेश जारकंड या option D उडिसा चत्तिसगड जारकंड मद्या प्रदेश तो कोईले का भंडार की द्रिस्टी से घटते वे करम में कौन सा सही करम है तो option number B जारखड में सरवादिक भंडार पाए जाते हैं कोईला के उडिसा में पाए जाते हैं जारखड में उत्पादन सरवादिक किया जाता है और फिर फौत नंबर पे वेस्ट मिंगोल में कोईले के बंडार पाए जाते हैं नेक्स्ट वेशन 11 निमले कित में से भारत का सबसे बड़ा कोईला उत्पाद कराचे कौन सा है ओप्शन ए उडिसा ओप्शन बी मद्या प्रदेश ओप्शन सी जारखड ओप्शन दी चत्तिस गड़ तो सबसे अधिक कोईला पाया जाता है जारखड में नेक्स्ट वेशन 12 भारत में दो प्रमुक कोईला उत्पादक राजे हैं उत्पादक राजे हैं नेक्स्ट क्वेशन 30 निमलिकित में से कौन सा राजे भारत की कोईले का सबसे बड़ा उत्पादक है उप्शन A, वेस्ट विंगोल, उप्शन B, 36 गड़, उप्शन C, मद्यप्रदेश, उप्शन D, आन्दर प्रदेश तो 36 गड़ सरवादिक उत्पादन करता है इन राज्यों में से कोईला भंडार के संदर्ब में निमलिकित राजे का आवरोही करम जार्खन ऊड़ी सा 34 गड़, वेस्ट विंगॉल जार्खन चक्ति सकड़ उड़ी सा और मत्यप्रदेश उड़ीश ahчшихड उड़ी सा जार्खन और मत्यänder प्रदेश तो जार्खन ऊड़ी सा वेस्ट विंगोल इमिलिकित कोईला उत्पादक राजों का उत्पादन के संतर्व में घटते क्रम में बताईए जारखन 36 गड़ मद्यप्रदेश प्रिस्कान से रहेगा उप्षिन नमबर डी 36 गड़ जारखन उड़ी सा मद्यप्रदेश वेशन नमबर 16 छोटा नागपूर पठार या छोटा नागपूर ओध्योगिक छेत्र का विकास की खोज से जुड़ा है ओप्षिन A मैगनीच ओप्षिन B आईरन और ओप्षिन C कोईल या ओप्षिन D बॉकसाइड छोटा नागपूर ओध्योगिक छेत्र कोईले की खोज से जुड़ा हुआ देश के पूल कोईला उत्पादन में जारखन की हिस्सेदारी है नियरली 25 प्रतिशत कोईले के तीन प्रमुख उत्पादत घटते करम में है ओप्षिन E 36 गड़ मत्य प्रदेश आंदरप्रदेश ओप्षिन B उडिशा चतिशगड जारखन या ओप्षिन C जारखन चतिशगड उडिशा या ओप्षिन D जारखन उडिशा चतिशगड और वेस्ट बिंगोल बारत में कोईले के दो शबसे बड़े उत्पादक चेतर हैं ओप्षिन E 36 गड़ जारखन ओप्षिन C 36 गड़ ओडिशा या ओप्षिन D आंदरप्रदेश और 36 गड़ तो 36 गड़ और जारखन प्षिन कोईले के उत्पाड़क राजे हैं क्वेशन 20 नम्चिक नामफुक कोईला छेतर निमलकित में से किस राजे में स्थीत है ऑप्षन A मनीपूर ऑप्षन B मिजोरम ऑप्षन C में खाल्यां ऑप्षन D अरणाचल प्रदेश अरणाचल प्रदेश में नम्चिक नामफुक कोईला छेतर पाई जाता है next है question 21 कोर्बा कोईला छेतर कोर्बा कोईला छेतर में स्थीत है कोर्बा छेतर कहां है ऑप्षन A असम्मे, ऑप्षन B, वेस्ट बिंगोल, ऑप्षन C, ओडिसा या ऑप्षन D, 36 गड़ तो 36 गड़ का कोरबा चेतर कोईला चेतर है नेक्स्ट प्वेशन 22 तालचेर एक प्रशिद कोईला चेतर है जो की निम्राजय में है तलचर कहां पे है ओप्शन A उडीसा ओप्शन B जारकंड ओप्शन C 36 गड़ ओप्शन D आंदर पतेश तो तलचर है उडीसा का जो कोईला उत्पादन में प्रमुक्ष चेतर है प्वेशन 23 कोईला उत्पादन में नागपूर का योगदान लगबग है ओप्शन A 60 पसंट ओप्शन B 80 पसंट ओप्शन C 40 पसंट ओप्शन D 20 पसंट 80 पसंट कंट्रिबूशन है छोटा नागपूर बठार का वेशन 24 निमलिकित में से किस कोईला छेतर में कोईला बंडा सरवादिक है ओप्शन A सिंगरोली ओप्शन B कॉर्बा ओप्शन C रानी गंज या ओप्शन D जरिया इन चारों में ही कोईला पाया जाता है और रानी गंज जो छेत्रे हैं सरवादिक कोईले का भंडार रखता है वशन 25 जारखंड में कोईला खदाने पर स्थीत हैं ऑप्षण ए लोहार दगा ऑप्षण बी राची ऑप्षण सी जमसेदपूर ऑप्षण डी ज़रिया आंसर ऑप्षण डी ज़रिया में जारखंड कोईला प्राप्ट करता है क्वेशन 26 ज़रिया कोईला खेतर निमल लिखित में से किस राचे में स्थीत है ज़रिया कोईला खेतर कहां पर स्थीत है ऑप्षण ए चाप्षण गर्ड ऑप्षण बी जारखंड ऑप्षण सी उडीसा ऑप्षण डी वेस्ट बिंगोल ऑप्षण बी ज़रिया कोईल फिल्ड ज़र खेतर नेक्ट है ज़र खेतर के ज़रिया में मुखे तक क्या पाया जाता है तो कौन सा घनीज यहां पर पाया जाता है जारखन में ऑप्शन एक कोईला ऑप्शन भी गोल्ड ऑप्शन सी सिल्क ऑप्शन डी फ्यॉरियम ऑप्शन एक कोईल नेक्स्ट क्वेशन 28 किस राज्य में लिगनाइट कोईले का सबसे बड़ा भंडार पाया जाता है तो विच स्टेट हैस लार्जेस्ट रिजर्व ओफ लिगनाइट कोईल ऑप्शन डी ऑप्शन एक तामिल नाडू ऑप्शन भी राजस्तान ऑप्शन सी क रिलाया ऑप्शन डी गुच्राथ तामिल नाडू में लिगनाइट के सुन का कोईला पाया जाता है नेक्स्ट क्वेशन 29 लिगनाइट कोईले में तामिल नाडू का योगदान लगवर कितना परसेंट है तो कंटिबिशन ओफ तामिल नाडू इन प्रोडेक्शन ओफ 90 परसेंट अंसर है 90 परसेंट कोईला जो की लिगनाइट किसम का है तामिल नाडू पालिट करता है नेक्स्ट क्वेशन 30 विश्रामपूर किसके खननन के लिए प्रशिद है तो विश्रामपूर इस फेमस फोर दा माइनिंग ओफ ओप्शन A मेगनेज या ओप्शन B कोईल ओप्शन C आईरन और या ओप्शन D कॉपर और ओप्शन B कोईले के लिए विश्रामपूर खनन चेतर पुछेते हैं तो इस प्रकार से ये थे कुछ महतुपूर्ण क्वेशन जो की खनी जो उर्जा संसादन से संबंदित थे उम्मीद है कि आपको क्वेशन समझ में आये होंगे इनको आप बार बार रिपीट कीजिए रिवाइज कीजिए इनको इसी के साथ ये है वीडियो का एंड तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में सब्सक्राइब नाओ और प्रेस तबेल आइकन नवर मिस अपडेट